हाई गाईस कैसे हैं आप सब उमीद करते हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे आप सभी का आपके अपनी चैनल को कुछ वितावेंदी का रशीम भी स्वागत हैं गाईस आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही जादा हेल्दी और बहुत ही जादा टेस्टी स्नेक्स की डेस्पी रही कराई हूं आप इसे अपने बच्छों के लंच में भी दे सकते हैं साथी साथ आप बारिस का मौसम स्टार्ट होने वाला है ऐसे में हमें भजिया और इस तरीके के स्नेक्स बहुत ही जादा पसंद आते हैं टी टाइम की समय पर टी टाइम स्नेक्स के रूप में तो पूरा वीडियो ज़रूर देखेगा चलिया ये सुरू करते हैं सबसे पहले हमें ले लेना है एक पिल्कुल स्मॉल साइज का या फिर आप अपने अकॉर्डिंग आलू ले सकते हैं आलू को अच्छी तरीके से हमें इसके चिकल को निकाल लेना है तो गैस आप देख सकते हैं मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा आलू नहीं लिया यहां पे बहुत मीडियम साइज का आलू लिया आप अपने अकॉर्डिंग इसे ले सकते हैं यहां आलू के छिकल को निकाल देंगे और अच्छे से पानी से धो लेंगे दुलनी के बाद हमें करना है कि आलू को रफली छॉप कर लेना है मोटे मोटे टुकडों में कट कर लेना है क्योंकि यहां पे हमें आलू को कद्दुकस नहीं करना है नहीं यहां पर हमें बॉइल करना है आलू को बस इस तरीके से रफली हमें यहां पर आलू को चौप कर लेना है बहुत ही सिंपल रेसिपी है गाइस एक बार आप इस पूरी वीडियो को जरूर देखेगा यकीन मानिया आपको मेरी यह लेस्पी बहुत ही ज़ादा पसंद आने वाली है तो आलू को हमने रफली चौप कर लिया था यहां पर मैंने यह मिक्सी का जार लिया है सारे चौप के हुए आलू को मैंने डाल दिया है यहां पर कुछ और सामक्री लिये जैसे अद्रग, कटा हुआ प्याज, लेसन और हरी मिर्च प्याज आप नहीं पसंद करते हैं तो आप इसकिप कर सकते हैं और लेशन अगर आप नहीं पसंद करते हैं तो आप इन में से कोई भी चीज इसकिप कर सकते हैं यहां पी आप बहुत सारी वेजिटेबल भी डाल सकते हैं, यहां पी मैं डाल रही हूँ दो से तिन हरी मिर्च, बहुत सहाथ चटपटा नहीं बनाना हमें, साथी साथ मैं डालूँ यहां पे एक कटोरी सूजी, सूजी आप कोई से भी ले सकते हैं, जो भी आपके घर में और इसे कवर करके हम ग्राइंड कर लेंगे बिल्कुल बारे यहां पर मैंने सूजी को ग्राइंड कर लिया है और साती साथ आलू अद्रग हरी मिर्च और प्याज भी हमारा अच्छी तरीके से ग्राइंड हो चुका है यहां पर जब भी आप अगर वेजटेबल यूज़ करे यहां पर सारी चीज़ों को ग्राइंड करने के पाद में जब हम यहां पर मसाली अड़ करेंगी उसी समय आप बारी कटीवी वेजटेबल भी डाल सकते हैं तो गैस यह देखे एक बावल में मैंने सारी मिक्सर को ट्राइंसफर कर लिया है गैस अभी हमारा जो यह मिक्स है यहां कि बेटर है वह काफी ज़्यादा थेक है तो मैंने मिक्स जाल में थोड़ा सा पानी डाल के उसमें से जो लगा हुआ बेटर तब निकाल लिया है और यहां पर देखे पानी डाले के बार में जो काफी अच्छी से बैलन सोची कि बहुत जादा हमें पतला इसे नहीं क इसे मिक्स कर लिया है चलते हैं कढ़ाई की तरह तो यहां पर मैंने गैस के ओपर कढ़ाई रखी है कढ़ाई में मैंने ऑईल बटर यगी वेगर कुछ भी नहीं डाला है सिंपल से हमारा जो यह जो हमने मिक्स बना के रखा था सूजी और कच्छे आलू का उसे डाल देना है और अच्छी तरीके से स्लो फ्लेम में इसे हमें कंटिनू चलाते हुए इसे हमें पका लेना है आप जैसे की वीडियो में देखी पा रहे हूंगा अभी तक मैंने हापे ऑईल बटर यगी का इस्तमाल बिल्कुल भी नहीं किया है गाइस यह रेस्पी बहुत ही कम ऑईल में बनने वाली है बहुत ही ज़्यादा टेश्टी बनती है यहां देखे काफी अच्छे से यह थीक हो चुका है बिल्गुल डो के फेम में यह आ जाएगा उसमें हमें करना क्या है इसे थूड़ी देर हमें और 2-3 मिनिट और हमें पका लेना है ताकि बहुत अच्छे से थीक ह हो जाए जैसे ही यह थीक हो जाएगा कुछ इस तरीके से जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी कढाई भी हिल रही है मिक्स करने के वक्त मैंने गैस की फ्लेव को बंद कर लिया और कढाई को गैस में से नीचे उतार लिया है तो अभी आप देख सकते काफी जादा जो हमारी सू अगर आप हरी वेजिटेबल भी डालना चाहते हैं तो इसमें इस वक्त भी आप डाल सकते हैं वेजिटेबल को या फिर आपने जब भूलता है उससे जब हमने पकाया थे उसमें भी डाल सकते हैं यहाँ फोटी स्पून के करीब हम लेंगे काली मिज टेस्ट के अकॉर्ण करीब लेंगे जीरा आप चाहें तो इसमें कशोरी मेथी या फिर मेंटल ड्राइव मेंट का भी इस्तमाल कर सकते हैं साथी मैंने यहाँ पे डाला है मैगी मसाला क्योंकि बच्चों को मैगी मसाली के फ्लेवर बहुत ही जादा पसंद होता है साथी मैं यहाँ थोड़ी से चौप करके डाल रही हूं आप चाहें तो यहाँ पे पाव भजी मसाला भी इस्तमाल कर सकते हैं बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है उससे भी पर मैंने यहाँ पर मैगी मसाला लिया क्योंकि मेरे बच्चों को मैगी मसाले से बनी हुई चीज़े बहुत ही ज़्यादा पस तरीके से मिक्स हो चुका है और काफी अच्छी से ठंडा हो चुका है अब हमें क्या करना है हातों को हलका सा क्रीज कर लेंगे ऐल या बटर से इसके बाद में चोटे-चोटे पोर्शन को हम लेके और जैसा भी आपको पसंद और उससे शेफ में आप इसे बना लीजिए तो यहां चैवल का आटा और जो उसे हमें चैवल के आटे में कोट कर लेका है। अगर आपके पास चावल काटा नहीं है तो आप कौन इस्टाच कर सकते हैं अगर आपके पास वो भी नहीं है तो आप सिंपल से ब्रेट क्रब में भी इसे कोट कर सकते हैं बहुत ज़्यादा हमें कोट नहीं करना बस हलका हलका सा कोट करना है यह सारे लगेट्स और हमारे जो सुझी के कुरकुरे हैं इसे मैंने कोड कर लिया है चावल कयाट इसे हाइ फ्लेम के ओयल में हमें अच्छी तरीके से इसे फ्राइ कर न이라 है और तब तक फ्राइ करना है जब तक कि यह जो है गॉल्डन ब्राउन नहीं हो जाते हैं खास बात यहां पर यह है कि जब तक यह ओयल में उपर टैरने नहीं लगते हैं तब तक आपको बिल्कुल भी इसे टच नहीं करना है क्योंकि अंदर से काफे ज़्यादा सौफ होते हैं यहां पर देखें ओयल में बिल्कुल उपर आ चुके हैं फूल की तो इसी तरीके से हमे बोख़ ज़ादा पसंद आने वाले रेस्पी है एक बार आप इसे चलों ट्राइ कीजेगा आप इसके आवाज से ही समझ सकते हैं कितने ज़्यदा खुणि हो कितने ज़्यदा ये नगेट्स क्रश्पी बने हुए है इसी तरीके से हम सारे के सारे nuggets को fry कर लेंगे और इसी तरीके से हम tea time snacks के रूप में इसे enjoy कर सकते हैं आपको मेरी recipe कैसी लगे प्लीज comment करके जरूर बताईएगा recipe पसंदा है तो recipe को like कीजिए channel को subscribe कीजिए all का button दबाईए ताकि आपको मेरी नए नए recipes की notification पहले पहले क्योंकि उत्तर प्रदेश में हो रही बारीस और बारीस के time पे भजिया और इस टाइब के snacks होती ज़्यादा पसंद आते हैं आप इसे पच्छों के lunch box में भी दे सकते हैं तो guys एक पर इस recipe को ज़रूर ट्राई केजिएगा thank you